नए वीडियोज देखने के लिए हमारे चानल को सब्सक्राइब करें झाली हमारे चानल झाल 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 मोहमद हुसेन राउफ बिजनसमैन, डिप्लोमाट, पॉसिबल आयसाई एजेंट पाकिस्तानी इंटेलिजनस एजेंसी और हिंदुस्तानी पॉलिटिशन्स के बीच का सबसे बड़ा डिल में करें, सर ब्रिगेडियर शर्मा, करप्ट एज हेल, लेकिन हमार पास कोई प्रूफ नहीं है, सर समर सेंग येस सर, पावर ब्रोकर, आजकल की सारी डिल्स यही क्रैक करता है राउफ के साथ काफी देखा गया है सर इसे, स्क्वाश खेलते गोई तुम कहना क्या चादे ब्रिगेडियर? सर, कश्मीर में, लश्कर की हलचल काफी पढ़ गई है एलेक्शन आने वाले है हमें जल से जल यह पता लगाना चाहिए कि इसमें होने के हवाला है then do what you have, what are we waiting for? we have 103 agents in the valley have your pick सर, I need someone from outside विक्रम सबरमा अट्रा साल बाद में कश्मीर लोगा था सब कुछ में से यादा आई था साल 1989 से जलूस, सड़तों पहंगा में हफ्तों कर फीड़ और लोगों के मन में कहीं दहशत थी तो कहीं पढ़ती आजादी का चुने और इसी दोरान मीर वईस कश्मीर का खतल हुआ एक लंबी जंग का एलान हो चुका था अब क्या चाज़े हैं? आजादी! अजादी का मतलब क्या? आजादी जलूस, इन हिंदुतानी फौर्ट के दिर्दों में सर्यान मौली साथ का कतल किया है काफिरों, जालिमों, तक्षिए हमारा कॉर्टों, इसलाम हमारा मक्सद है तुरान हमारा बस्दूर है और जिहाद हमारा रास्ता है नारा ए तक्बीर! नारा ए तक्बीर! सिक्यरिटी फॉसेस को फिरन पहने सब कश्मीरी एक जैसे लग रहे मम में ओकते लोगे है व हम ऑज खारान है दूमन, हर समय, हर क्रह, हर सद़भा, हर गयस, हर गार, वहर भॉसे थूनhhhh if 두're don't seriously ца Stream कोई शार कोई शार करसे हिसे जो सेikit है ждंग डाथ अब नहींते खुटरोजस्त वीज़ अन्हारी रखलाइस इंटरोगेशन अब डिरको ज़ंगे ज़ वे ज़ दें、 में औरम कंगेन, तरक गजेन ढूने ज़ जब ही भाशा एक यचल आए अफगानिस्तान में रूस की हार ने कश्मीरियों के होसले बुलंद कर दिये अब पुलिस पर कांगडी और पत्थर फैंकने के दिन गए बच्चों जिस तरह से तुमने कुरान की आयतें याद की है उसी शिदत के साथ पाकिस्तान में जाकर ट्रेनिंग करना और जब कभी आराम करने का दिल करें तो यहां तुम लोगों की माओं के साथ, तुम लोगों की बेहनों के साथ जो ज्याती हुई है उसे याद रखना इन्शाल्ला हम ये जंग जरूर जीत के रहेंगे अगले जुम्मे बिंडी में हालत इतनी खराब हुई कि कश्मीरी बंडुतों को अपना सब कुछ छोड़कर कश्मी से निकलने पर बंचबूर किया गया किसी ने उन्हें रोकनी की कोशिश लेकी और कश्मीरियत को हमेशा के लिए दांग लग गया हवा बदल चुकी थी, जो कौम चाकू छूरी चलाना भी नहीं जानती थी, अब आटोमेटिक बंडूक उनके लिए खिलोना बन गया थी हर नौजवान शहीद बनना चाहता था, कश्मीरियों को पूरा यखीन था, कि चंद दिनों में आजाद कश्मीर का छंडा है श्री नगर के सेक्रेटेरियट पर ले राएगा यहां का मौसम और माहोल कभी भी बदल सेक्ता है वेलकम तो कश्मीर, तो मोस्ट देंजरॉस प्लेस इन दे वर्ल्ड यहां के लिए तुम्हें एक नई आइडेंटिटी लेनी होगी तुम्हें एक नई आइडेंटिटी लेनी होगी है जितना चाहोगे इन मिलेगा इस इस अहाईली कॉंपिदेंशल मिश्टी लेगा खत्रा कहीं से भी किसी से भी हो सकता है आइडेंटी लेगा आइडेंटी लेगा अटरा साल में कुछ नी बत्ला है वही नफरत वही आग God made heaven Man created hell This is the story of Kashmir आइडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडें अगर सारा कश्मीर कबरिस्तान बन जाए तब भी जमीन से एक ही आवाज उठेगी हम कश्मीरियों का खून कोई जहलम का पानी नहीं जिसकी हिंदुस्तान की नजर में कोई किमत नहीं है आज जी के दिन मौलवी साब शहीद हुए था पिछले ठारा सालों से हम यह जंग लड़ रहे हैं और तब तक लड़ते रहेंगे जब तक कि हमें आजादी नहीं मिल जाती नारा ए तकबीर अल्या हुआ पर इतिहास गवा है जब-जब माता खीर भवानी के पानी का रंग काला हुआ है तब-तब कश्मीर में कोई कायामत आई है इतनी तब ही तो हो गई मा अब और क्या बचा है चार चिनार का मैसेज है रहना बारी चौक बहुत प्रेशान करके रखा है इन सी अर्पियाट पोल कि आईडी दिखा है अरे छोड़ाना साब, एक मिनिट, भीश में मत बोला बना दोनों को यह ही ठोक दोगा, वले ख़ादों को इहा ही ठोक दोगा, वले क्वादों को यह जाते हैं इह जाते हैं इस ब्लास्ट की वज़ा से सिचुएशन काफी टेंस हो गई है और काश्मीर पर पूरे दुनिया के मीडिया की नज़र है हमारी तरफ से जानी डिपार्टमेंट अफ जे अनके अफेर्स की तरफ से एक प्रेशनोट रिलीज करो कि हम इस ब्लास्ट की हाजी पर हुए हमले की निंदा करते हैं और लोगों को यकीन दिलवाते हैं कि इस बार इलक्षन पीसफुल होगा कोई प्राबलम नहीं होने वाली और हर बार की तरह इस बार भी सरकार हम ही बनाएंगे PKF के लीडर हाजी सयद शहा पर हुए आत्मघाती हमले में उनके पार्टी लीडर शबीर अली नोन और उनके ड्राइवर की मौत हो गई हाजी सयद शहा ने कश्मीरी आवाम से दर्खवास्त की है कि वो अपने उस्सेगों काबू में रखे सर इस हमले में आपके पार्टी लीडर शबीर अली लोन की मौत हो गई आप किसको जिम्मेदार मानते हैं कश्मीर के दुश्मनों को जो नहीं चाहते कि कश्मीर आजाद हो लेकिन अफसोस की बात ही है कि आज मेरा एक और अजीज मैंने खो दिया क्या नाम बताया आपने सर सत्रा हमले अठारा साल में और इस सब से आप बच निकले वो इंसिडेंस वाट आप में अब उजी एक्ष्मेंग दिस सर यह तो अल्ला का फाजल है सर जब आप जैसे लीडर पर ब्लास्ट हो सकता है तो क्या लगता है आपको आम आदमी के लिए कश्मीर जैसी जगा कितनी सुरक्षे थे सर बेतर होगा अगर यह सवाल आप आवाम से पूछें कि किस तरह साथ लाख इंदुस्तानी फाज आवाम की हिफाज़त कर रही है राजवाल बॉंब ब्लास्ट का तो मैं आप से पूछता हूं क्या बॉंब ब्लास्ट मुंबई एहमदाबाद या दिल्ली में नहीं होते सर लेकिन करवाते तो लशकरे तोईबा जैसे टेरिस ग्रूप सी हैं बरसों बाद एक बंडित रिपोर्टर को यहां देखकर अच्छा लगा वैसे मिस्टर रायना आप कश्मीर में कब से रिपोर्टिंग कर रहे हैं सर यह कोई छे महीने चे महीने से यह जानते हैं नहीं यह परवेज है छे महीने का था जब मैंने जेल में बंद कर दिया गया था अपनी मा के साथ लेकिन यहां सालों से कितनी औरतों ने अपने मर्दों को नहीं देखा आपका मीडिया यह बात हिंदुस्तान के लोगों को क्यों नहीं बताता मिस्टर रायना नो यू आंसर में दिस पीर बाबा की याद कैसे आगई मिलने की इच्छा हुई इसलिए चलाया तुम इंटलिजन्स के लोग हमेशा दूसरों को थोड़ा कम इंटलिजन्स समझते हो इसलिए शायद दुनिया में इतनी दहशत है यहां हर आदमी एक मकसद से आता है मैं एक मिशन पर आया हूँ कश्मीर फिर जनने वाला है इसमें कौन सी नहीं बात है अटरा साल से तुरूज हो रहा है यहां कुछ बड़ा होने वाला है एटी नाइन से भी बड़ा मैं तुम्हारे कैसे मदद कर सकता हूं ब्लास्ट के बारे में जानना चाहता हूं मारूफ दर्वाजा खोलिए एक जरूरी खबर देन में एक नट हुआ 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 है भाजी बाबा पे हमला किस ने किया था मुझे क्या पता जिस ने किया था उससे पूछ मेरे के लिए असला तू नहीं दिया था ना पॉर्डल किसका था नहीं बता सकता खबीज यह नहीं बता सकता तो तू जी भी नहीं सकता दर्माजा खोल! आदूफ दर्माजा खोल! मेरा काम बड़पाल में सबरीना के घर पे तमान देना था इस विज़ा तक कुछ नहीं पता प्रेडी ओल चेक पोस्ट एक लेड़की दूरके में कडल नहाटा की तरफ भाग रही है लोटे, लोगल! डिल, बीकश घंज है। झुद जंए झाल, उनक बुद झाल, पुद जाएना दुद झाल, इसे जाल, पाल, पाल, इसे जाल, इसे जाल, जैसे जोड़बगे झाल, जाल, जू एख जङ कॉपएंट है। को रहा तू? मसीहा, तुम्हारी जान जो पचाई तुम्हें मारूफ को क्यों मारा? तुम्हें उससे मतलब नाम क्या है तुम्हारा? गुल जाहंगीर बाइ जाहंगीर झालन को क्या है प्याँ काना तू? बायँ प्याँ काना ट्यार आता हूँ बाप को फोज ने बारा और भाई को मिलिटन्स ने और फिर भी जनाब आजादी के खुआप देख रहे हैं हम क्या चाहते हैं किसी के आजाद कश्मी लिखने या बोलने से आजादी नहीं मिल जाती जनाब गुर्बानी देनी पड़ती जैसे शब्बीर साब ने दी है देखे मैं चाहता हूँ कि इस बार सारी पार्टियां एक छट के नीचे आ जाएं हमें एक खटे लड़ना पड़ेगा खुदा आफिस बाबा महरूफ गदार था और गदार को पूछ कर नहीं मारा जाता बीटी तुमसे कितनी बार कहा है कि अपने जनून को काबू में रखने की कोशिश किया करो बड़ी बीक इजासत की बिना तुमें वहाँ नहीं जाना चाहिए था बादिमस कोड या परवेश को साथ ले जाती है जोश में होश खो बैठती है यह आम बात कर रहे हैं तुमें बीच में बोलने की ज़रूरत नहीं है परवेश बाबा लेकिन इस मुहीम में मैं बहुत से अजीज खो चुका हूँ तुमें निक होना चाहता पीटी अपने वा असलाम वालेकुम बाजी वालेकुम असलाम क्या हाल है ठीक चुका बाजी बतमालू में सबीर्ना के घर का पता चल गया है मारूफ ने असला वही दिया था पातिमस कोड को तैयार करो जुम्मे की नमाज वही पढ़ेंगे जी और पता करो ये कुल जहांगीर कौन है सुनाये तुम आर्मी की वर्दी बनाते हो देखे जनाब आर्मी जवानों को रद्धी देती ये वर्दी नहीं अगर जवान अपने पैसे खर्च करके अच्छी वर्दी सिलाना चाहे तो इसमें किसी को क्या एतराज हो सकता है अगर कि मिलिट्री को एतराज नहीं तो मुझे क्यों होगा लेकिन जो रद्धी मिलिट्री तुमें भेचती है उसे तूम मिलिट्इन्च को देतेो आखिर मेरा धंदा है जनाम रोजी रोटी क्या करे अगर ये कपड़े किसे बेचते हो मिलिट्री को या मिलिट्रिक को जी दूँगा, लेकिन पहले, इन्फोर्मेशन, ब्लास्ट किस ने करवाया, जी, जी, मिलिटेंट्स ने या मिलिटरी ने, ये काम किसी एजिंसी या अंदर कैदमिक है, जी, मिलिटरी या मिलिटन का नहीं, इतने यकीन के साथ कह सकते हैं, जनाब, यह है रहनावारी चौक, नो मैंस लैंड, यहां जैश, यहां अलबदर, यहां हिस्विल मुझाइदी, इन तीनों में से, यहां कोई अटैक नहीं करेगा, यह बात है, और लश्कर, हाँ यहां कोई नहीं, लश्कराइ! हाइाई, कज़रः रहते हैं! आये आये लस्क राइव वाये लस्क राइव चुज़क ऐससलाम वाले कुम ठीक है रौफ हंदोस्तान में सारे निंटामात कर रहा है आपको जो भी चाहिए आपको मिल जाएगा चाहिए लीजे जनरल साब पूछ रहे थे कि मिशन को अंजाम देने के लिए कोई तारीख दी गई है कि नहीं इंशालला इस दफ़ा दिवाली ईद से पहले ही आ जाएगी फिल्हाल आप कश्मीरियों से कह दीजे कोई एमकाना हरकत ना करें हमें कोई गड़ बड़ नहीं चाहिए फाग रहा था सुमलर से मिला है हमें कोईवपा से कि वाल इससे खड़ाइब नहीं कि थे उमिद खो चुकी उस चीज को पाकर बहुत दिल को खुशीख हुई सलाव जिन्दकी सलाव जिन्दकी कि सलाव जिन्दकी अम साथ में है और साथ रहे बस दुआ ये करते है आपाद रहे अपनी मौहपत रब से ये कहा करते है ताफ़तार रचए इसक्धाशा तरफ टहारे बन बन दो ताफ़तार रचए इसक्धाशा आपना खुय अबना सुना हो जिस चीज को पाने की थी मैं दखा चुकी उस चीज को पाकर बहुत दिल को खुशी हुई सलाम जिन्दगी सलाम जिस चीज को खुशी हुई इस सारी आजबर दिन्दबसित दिल जरिपोष गुशारो अमनु का माद राद दिनुजा दिल जरिपोष गुशारो सलाम जिन्दगी सलाम जिन्दगी सलाम जिन्दगी जिन्दगी सलाम सलाम सापलीना का जिन्दगी सापली मोरु हुई सुझเสी जिन्दगी सापलीना का है समक्य कर दर देए सापलीना कर देए सादू सादू अश्रीन अगर में फातिमा स्पोर्ट की लीडर अजीजा अंसारी ने बहुत ही बड़ा और चौका देने वाला सेक्स केंडल एक्सपोस किया चौका देने वाली बात ये है कि इस और्गनाइज सेक्स रैकेट की पीछे जो शक्सियत है सबरीना मलेक उनके तालुकात एक नामी, गिरामी, पॉलिटिकल फैमिली के साथ है तो आईए जानते इन लड़कियों से कि क्या वो वज़य है, क्या वो मजबूरी थी कि उन्हें ये कदाम उठाना पड़ा लूटना किसमत है हमारी किसे, किसे जिम्मेदार मानती हैं सब लुटे रहें यहां पर फॉज, फॉज बंदू की नौक पर लुटती है और लीडर्स आजादी की दुहाई दे कर कश्मीर का या नया पहलू वाकई चौका देने वाला है आजादी की मुहीम लड़ने वाली पॉलिटिकल पार्टी कि आप जिस्म फरोशी और औरतों की दलाली पर उतर आई है आजी साब, आपके होते ही यह क्या हो रहा है वादियों में यह सेक्स स्केंडल जैसे खबरें कश्मीर की मुहीम को बदनाम कर रही है मत भूलिए आपको यह फंड्स कश्मीर की आजादी और जिहाद के लिए दिये जाते हैं देखिए जनब, इसमें हमारा कोई इन्वाल्मेंट नहीं है लेकिन कंट्रोल तो कर सकते हैं न, इलेक्शन तक कोई हंगामा नहीं चाहिए अनलेस ऑथराइज बैस, खुदा आफिस उसकी फिक्र नहीं है आपको, सब्रीना जैसी बचसाथ को लाल चौक पे गोली मार देनी चाहिए अजीजा, तुम अपने दायरे मेरा ना सीखो परमे सेखो, इसकी इफासत का इंसाम करें गुल जहांगी, पीछे मुड़कर मत देखो, दो आदमी तुम्हारा पीछा करें कहां है, मुझे तो कोई नजमी आ रहा है लेकिन मुझे आ रहा है, तुम भी और वो भी, चलती रहो हमारे पाई तरफ कसाई की दुकाने उसमें चली जाए पीछे वाले दर्वाजे से भार आजब, वहीं रुको अब भार आजब सीधा धल गेट की तरफ चलो काफे मुरादा जो काफे मुरादा जो कौन थे वो लोग जो हमारा पिछा कर रहे थे परवेश के अदमी थे जामे मस्जित से धर्गा और उसके बाद नहीं पता कौन था उनके साथ शबीर अली परवेश और बहुत सारे लीडर्स और कुछ तुमारी आखों में इतना गुस्सा क्यों है यह हर कश्मीरी को विरासत में मिलता है और एक बात तुम बेहत खुबसूरत हो बिलकुल कश्मीर की तरह खुबसूरत सरफ चहरा है अंदर छाक के देखोगे तो चल जाओगे पहतर यह है कि हम दोनों से दूर रहें खुदा आफस कश्मीर बिलकुल नहीं बदला आज भी जन्नत है देखे रोफ साब आपाद को समयजी की कोशिश नहीं कर रहे है सब कुछ प्लान के मुताबिक चल रहा है सिवाए आपके समर साहब देखिए जब हमारी ये डील फिक्स हो चुकी है कि मशीनरी आप देंगे और उसको एक्जेक्यूट हम करेंगे तो फिर ये एक्स्ट एक्स्पेंसिस क्यों देखिए आपके जो इंटरनल प्रॉब्लम से हैं प्लीज आप खुद सॉल्व कीजिए हम पर क्यो लग रहे हैं हम तीस करोड रुपए लश्कर पर हर साल खर्च करते हैं अब बताएए आप से क्यों मांगा हमने देखिए सबी मिनिस्ट्री पुलिस फोर्सेज एजनसीज सब के सब इसमें इन्वार्ड है सब की जेवे भरनी पड़ती है तो इस मिशन के बाद फाइदा भी तो सब को होने वाला है अब आपकी सरकार और मिनिस्ट्री का और इंटेलिजनस का बजट कितना बढ़ जाएगा आपको अंदाजा है कुछ बैठिए आप मैं समझाता हूँ आपको और यहाँ देखिए यह देखिए मिलिटरि इंटेलिजनस सो करोड इंटेलिजनस बिरो सो करोड जे एंड के सेपरेट हा तीन सो करोड मतलब पांसो करोड रुपया आपकी सरकार हर साल कश्मीर के उपर खर्चा कर रही है और यह पिछले अठारा सालों से चल रहा है अच्छा बताओ इनको कितना हुआ टोटल 9,000 क्रोड 9,000 क्रोड रुपय और आपकी एजेंसी का बजट यह मैं सिर्फ कश्मीर के बजट की बात कर रहा हूँ और हम लोग जो आभी बात कर रहे हैं वो पूरे हिंदुस्तान की बात है अब आप लोग अन्दाजा लगा लेजिये के आने वाले 20 सालों में आप लोगों को कितना फाइदा होगा मुहम्मद रसूल अल्ला मुहम्मद रसूल अल्ला अजीजा परवेश हमारी जासूसी क्यों कर रहा है जासूसी नहीं तुमारी हिपाज़त कर रहा था हम अपने हिपाज़त खुद कर सकते हैं बाबा का हुक्म था कौन था वो अजीजा किस से मिलकर आ रही हो जहंगीर पुलिस से बचाया था उसने में मारूफ वाली दिन आइंदा उसे नहीं मिलना ये हुक्म है याली आइंदा रहा उसे नहीं मिला हो ये जहीं मोड़त कर अईंदा जूटा है बाजी जग्या जए आप बाजी बाजी बारे थीक जो और हिंदुस्तान से कब लोटी हैं दो दिन पहले तिल ली जैपूर जोदपूर तक जाके आई सब जेलों में देखा कहीं कोई रेकोर्ड में दस हजार से ज्यादा लापता है और किसी का कोई रेकोर्ड मैं जब भी वापस आती हूं तो यह सब एक नई उमीद के साथ मुझमें अपनों को ढूंगते हैं और मैं मायूसी और निराशा के अलावा उन्हें कुछ नहीं देखाते हैं इंशाल्ला सब ठीक हो जाएगा इंशाल्ला सलाम सलाम वालेकुम सलाम आते भाई आनास को आगया है इंशाल्ला शाम तक सीमेंट भी पहुंच जाएगा रजाका यह मकान कब पक्के होंगे आते भाई तकरीबन दो महिनत लगेंगे अच्छा मतलब गोलियों और गालियों से जी नहीं भर आपका जो अब इन्हें सर्थी से मारने का इराता है जल्दी से तियार करो जी ओई सलमान जी वो रेडियो तियार हुआ कि नहीं रेडियो तियार है आते भाई सब लोग आप का इन्तजार कर रहे हैं सलाम अले कॉम सलाम वाले कुम से नी गए आज छटी अच्छा क्या लैं बारे ठीकु ना बारे बारे वो सकीना की सगाई की तेयारी कहां पहुंची बेटा सारी तैयारियां तूने ही तो की है बस एहमाद के आने का इंतजार है आतिव भाई टेमपो तैयार है मौजो काद कर सलाम वालेकुम बेटा तुछी खेना सकीना की शाद की नहीं रही है यहां की आलत वहां से बत्तर है कोई नहीं अपना वो लोग यहां आने को तरस रहे हैं और हम अपने घर जाने को पाजी इसकी तो रिपोर्ट करनी चाहिए अरे नहीं यार यह लोग आतंकवादी नहीं है आम आदमी हैं जो जोश में पाकिस्तान चले गए थे तीन हफते हैं मैं भी अपने घर निकल जाओंगा जान चुटेगी इस पागलपन से पाजी आप पे भी पागलपन के दौरे पढ़ते हैं क्या हाँ जब तनख्वा साथ हजार उपए हो तो और क्या होगा सला खाना भी खुद पकाओ परदी भी अपने पैसों से पहनो और उपर से इन माधर चोद आतंक वादियों का मुकाबला भी करो कहने को ये जन्नत है जन्नत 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 और जहन्नम के बीच का फासला सिर्फ एक को लिए जन्नत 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 भी करो दो में सब्ज़ख जन्नत भाईसा पाचिस्वा दिसा अ करें अधाई बरुविगका अधाई हम वह हम प्रुख आले जनाब केसर भाज ओक पुछिदा है हम मीं कल दिली से आ रही है पहुच जाएगा सामान रम नर्वान कर दो पट्चो को तालीम के लिए भेज रहा हूँ और शारी से काम लें केसर पहुच देग तुमें तुमेराने इससा आमेल जाएगा रहास रहास थैंक्स पर वेटिंग कम, कम हाह हाह सो, अल वेल? सब्सट्ट, हैरियत तीन घंटे के लिए बौर्डर खुलवाना है तीस लाग इस बार रेट कुछ जाधा है सरकार वक्त बहुत जाधा है तीन घंटे के लिए बौर्डर खुलवा रहे हो कितने लोग आ रहे हैं? तीस इसमें पांच और जोड़ों और उन्हें आखिर में भेज रहा है आमी को भी अपना टागिट पुरा करना होता है कब तक यह स्ट्रगल चलती रहेगी अपने ही मुल्क में इजजत से जीने के लिए और हमें कितना लड़ना पड़ेगा कभी-कभी लगता है आजादी का ख्वाब सिर्फ ख्वाबी रह जाएगा अजीजा पता है बच्पन में अम्मी कहा करती थी कि जो अल्ला ताला को सबसे ज़्यादा प्यारे होते हैं वह उनका इम्तेहान बाकियों से ज़्यादा लेता है आत्व यह गुल्जांगीर कौन है क्यों पता नहीं क्यों इलेक्शन जाते ही नएने चेहरे दिखनी लगते हैं वैसे इस बार एक पुराना चहरा भी दिखाई देगा तुम जानते हो इसका नतीज़ा क्या हो सकता है बंदूग तो उठा कर देख ली अब बैलिट भी आजमा कर देख लेते हैं मकसद वही है आजादी कुछ हो गया तो फिर दूसरी जन्नत में मुलाकात होगी है दिल को तेरी आर्जू पर्म तुझे ना पासको है दिल को तेरी जुस्त जू पर मैं तुझे ना पासको मैं हूँ लब तू दुवा दोनों जुड़के जुदा मादनों माशुका दे बरा मादनों तू ही तो हर पल बन्धा है लंभों की इन जन्जेरों में तू ही तो हर दिन दिखा है धुदली आउजली तस्रीरों में गज़ुस लबसा दूवा उलत दश्वाई जुदा मादनों माशुका दे बरा मदनों तू ही तू ही तो हर दिखा है लंभों की तू है है विक्रम मुझे हाजी ब्लास्ट केस की फाइल्स जहिए सर वो सी आएक के पास है बिना सही वजय बताए वो लोग मुझे फाइल्स नहीं देंगे and you know that is a risk to our mission सी आएक का चीफ कौन है सर स्पी खान बट he won't cooperate in कश्मीर the system works differently विक्रम that's the problem सर damn egos this system sucks अमी अलो सर युसफ मां मिलाशाब में से जुझा को जोए पॉर्थ! जोए पॉर्थ! अलो इस यूसुफ मान जाब आपसा जोए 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 कि अधिवार कहा है कि यहां आने से कुछ हासिल नहीं होगा परविना जी गवर्मेंट तो आपको मौवज़े दे रही है पांच लाग रुपै कम नहीं होते पैसे लो और जान छोड़ो हमें पैसे नहीं हमारे खाविन चाहिए हिंदुस्तां की कौन सी जे में बंद कर रखा है अपने सभी जेलों में तो हो आई हैं आप वहां नहीं मिले तो मैं क्या कर सकता हूँ चले के होंगे सरहत पार उन्हें फोज उठा कर ले गई थी खांच सा इन कौरें चल रही है का 17 साथ से आपकी इन कौरी चल रही है खांच साब आप ये क्यों नहीं कहते कि आपकी इंकौर्कार ने उन्हें मान दिया है कम से कम हम जूठी उमीब सक्षारी को नहीं हामें के अपनी इसलामी regante कि तहर के एक व्यवा के हद को मिलेंगे इन्हें हटाओ यहां से, हटाओ इन्हें यहां से, खांसब, खांसब, कब से कम यह तो बताए कि उन्हें दफनाय कहा है, उनका पतेरा तो पर लेंगे, खांसब यह जैकेट तुने किसको बेचा, अब बहुत लोग खरीदने आते हैं, कैसे बताओं किसको बेचा इन्हें उन्हें से बताओं कर, कैसे यह तुची बॉम तुने लगाया था, मैंने कुछ नहीं किया, तुझे मारने के बाद मैं भी बोलूगा मुझे कुछ नहीं पता है, मुझे बस इतना पता है कि, अर्जेंडी वाली गाड़ी कोड़ाना था, फरफेजभाई का ओर्डर था, अर्जेंडी वालेकम सलाम, अन्बर के कातिल का पता चाहिए, तो शाम को पांच बजे, अमीना मंजिल पहुचाना, कौन मोल रहा है, खदा हाफिस, कौन? हलो, हाँ आपका काउं गया? हाँ, आपका का त 네क के बेड़ debut, से खजाना गाए पाहिए, चटना पाम को कि वालेकम से फारा मालuvo medium, है, अर्जेंडी टाभी कोग़ाउचा वालनगख़ने नका था नक एक पहक् Mask? क्वालोगा मोल आपका का जया है? क्श remedy खिसे से तोर्म्री का सक राद़ी है? कर दो डाहल जाएं प्रॉजब जाएं प्रॉब्सार कि अच्छार बाला जाएं प्रॉब जाएंडर प्रॉबर शेन कर दोर दोर को अचे जान जा है तुझे ही ढूंद रहा था, इस पुनाकाद के लिए बहुत-बहुत शुक्री है मादर चुछ, यहाँ पे पुलीस कम है या फिर, तु ही पुलीस है सामने क्यों नहीं आता? नास्ट का ओडर तुने दिया था स्याता दिमाग बत चला ने तो पूरी बिल्डिक को फ्लास्ट कर दूआ जल बता अभी, आज ही पे फ्लास्ट की उगरवाया अग्ली गोली दूखाएगा, अब पता किसको मानने की तहियारी चले आतिव भाई, आप सही कदम उठारें मेरा वोट आपके ही हक में पढ़ेगा शुक्रिया आज हमारी आइडेंटिटी सिर्फ एक आइकार्ट बनकर रह गई है कहने को तो हम जन्नत में रहते हैं लेकिन सच बात यह है कि 18 सालों से हमें खूपसूरत जेल में रह रहे हैं अरे ना भोलने की आजादी ना सोचने की ना अपने ढंक से जीने की आजादी हमारे बच्चे बाहर काम नहीं कर सकते क्योंकि उन्हें मिलिटिंट का जाता है और यहाँ पर वो काम कर नहीं सकते क्योंकि यहाँ पर इंडस्ट्री नहीं है यहाँ पर इंडस्ट्री तब तक नहीं होगी जब तक ये मौका परस लीडर है जो नहीं चाहते कि आवाम तरक्की करे जो कि तरक्की पसंद आवाम सवाल पूछती है दुनिया चान पे घर बना रही है और हमें अपने घरों से निकलने से पहले पचास बार सोचना पड़ता है हमें वही कश्मीर वापस लाना है जहां अमारे बच्चे बंदूकों और गोलियों के साथ नहीं हिलोलों के साथ बढ़े हो वही कश्मीर जहां हमारे बच्चे माबाप के साथ बढ़े हो ना के यतीम खानों में मैं आपसे जन्नत का बादा नहीं करता लेकिन इस जहन्नम से निजात पाने की पूरी इमानदार कोशिश जरूर करूंगा आने वाले इलेक्शन में गुल्मोहर को वोट दीजिए आवास दो आपसे जरूर का बढ़ा दो अमारी मिशन के लिए ऐसे लोग खत्रा बन सकते हैं जी और परवेस पे इंटेलिजिएंस की नजर है उसको अंटरग्रांड होने के लिए बोल दिया है और बीच पीच में वो आजी को मिल दे रही है उन्हें आज़ादी के ख्वाब दिखा दे रही है आप भी फिकर रहे हैं हर काम प्लैन के मुताबिक चल रहा है जमान महफूस है और ट्रेनिंग का काम जोरों पर चल रहा है इन्शालला जो एटिनाइन में नहीं हुआ इस बार होगा आतिफ हुसेन ने आज एक पॉलिटिकल रैली में काफी भड़काओ भाशन दिये और जनता की सम्वेदनाओं को उत्तेजित किया बेकाबू भीड को कंट्रोल करने के लिए पुलिस को फाइरिंग भी करनी पड़ी जिसमें काफी लोग जखमी हुए जम्मू एंड कश्मीर की पुलिस ने दफा 151 एक तहट आतिफ हुसेन को नॉन बेलिबल चार्जस पे एरेस्ट कर लिया है देखे कश्मीर में बहुत खुन खराबा हो चुका है और हम नहीं चाहते कि हमारी बज़े से और कुछ हो इस दस अ प्योर पॉलिटिकल किमिक या कुछ और यह तो वक्त ही बताएगा कैमरमन खुर्शीद के साथ रूव राइना, जी न्यूज, श्री नगर यहां बुलाने की बचा बाबा के बारे में कुछ पता चला था हमें कुछ नहीं सुनना उनके हमलावार का नाम भी नहीं परवेश परवेश को बाबा ने अपने बेटे की तरह पाला है इस इंपॉसिल मगधूम साथ की मस्जिद में खड़ा कभी जूट नहीं बुलो बाबा से खास मौपत की वज़ा मौपत बाबा से में कश्मीर से खुदाफिस चनाब आपका महमान आचुका है बोले इसके साथ क्या सुलुक करना है ठीक वैसा जैसा एक मुझरिम के साथ होना चाहिए बोलो अजीज़ा क्या क्या चाहती हो बाबा आप से अकेले में बात करनी है यहां कोई गैर नहीं है बोलो आपकी जान को खत्रा है उसमें कौन सी नहीं बात है खत्रा गैर उससे नहीं इस पार अपनों से है जो भी कहना है सफसाफ कौँ बाबा परवेज परवेज ने आप पे हमला करवाया था अजीजा तुम जानती हो तुम किस पर इल्जाम लगा रही हो जी परवेज ने प्लास्ट के ओडूस दिये थे तुम हद से बाहर जा रही हो अजीजा उस लील आतिफ की बातों में आ गई हो तुम आतिफ ने हमसे कुछ नहीं कहा था तो किस ने बताया तुम यह सब वही जिसने हमारी जान बचाए थी तुम्हें उससे मिलने से मना किया था ना ज्यूं मिल रही हो बरबार उससे तुम पीकेफ के असूलों को भूल गई हो बड़ी बी से माफि मांगबा वो हम नहीं कर सकते बापा आपकी आँगों पे परदा बड़ा है इतना परदा नहीं पड़ा अजीजा कि तुम्हारी हरकतों को बचपना समझ कर माफ कर दूँ तुम्हारे लिए बेतर ही होगा कि तुम भी आतिफ के तरह अपना एक अलक रास्ता अख्तियार कर लो इसकी जबान इसकी मौत की वजह न पन जाए बड़ा कहें तो कुछ भी नहीं मैं कुछ भी नहीं ना दे सर मेरा ना मिट्टी में मैं हूँ बंजारा मेरी ही जमी पे मैं कौन हूँ मैं कौन हूँ क्यो अतने जहां हूँ मैं हूँ एजनदी मैं कौन हूँ इसलाम के नाम पर पंडितों के नाम पर कश्मीरियत के नाम पर आजादी के नाम पर सबी शामिल है सबी शामिल है सबी शामिल है आजादी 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 खून बहा है बहुत सारा अल्ला का बंदा आतिफ हमारा यही नारा था ना तेरा बहुत लोगों का खून बहाया है न तूने बहाया है खान पर मासूमों का नहीं तुझ जहसे हरामजादों का इसलिए हाजी ने तेरे को अपने पार्डिसन निकाला था सालिक लशकर के साथ काम नहीं कर सकता लशकर हमारी मुहिम का एक अहम हिसा है मैं बंदूग छोड़ना चाता हूँ यह फिदाई से मुझे नफरत है वो वो इसलाम के खिलाफ हैं और तुम हमारे आजादी की जंग में अपनी जान देना बहुत फक्र की बात होती है आजादी के खाब बेचते आप लोग कश्मीर को एक कंपनी बना कर रख दिया है एहसान फरामोश जिनने ताओं के लिए तु काम कर रहा था उनके खिलाफ डारे लगा रहा है आजादी दिलवाएगा शेरे कश्मीर बनेगा हाजी से भी बड़ा आद्मी बनेगा सालेक, गत्तार इलेक्शन क्यों लगना चाहता है दिल्ली के हाथों कितने में बिका है तू तू कितने में बिका है खान वर्दी हिंदुस्तान की पहनते हो हर बात पाकिस्तान की करते हो कश्मीरियत को लाल चाग पर बेचते हो तू लगना कितने मुँन भPutते मुँस्तान तू बोताय! तू दो थालowe! Ĥू दो थालowe! आतिफ हुसेन की रिहाई के लिए हजारों लाकों लोग सड़कों पर उतराए हैं और उनके साथ हो रहे जुल्म के खिलाफ आवाज उठाने के लिए मौलवी अबास अंसारी की बेटी और फातिमा स्कौर्ट की लीडर अजीजा खुद अवाम के साथ जुड़ गई हैं हमारे साथ बात करेंगी खुद अजीजा आतिफ हुसेन कश्मीर और कश्मीरियों की आजादी के लिए लड़ रहा है वो भी बिना किसी हत्यार की उसे जिस कुना के लिए गिरफ्तार किया गया है वो बिल्कुल सच नहीं है मैं हर कश्मीरी से गुजारिश करती हूँ कि आतिफ हुसेन की रिहाई के लिए अपनी आवाज बुलंद करें बिल्कुल अपने बाप की तरह है जिदी मते जिदी अराम सादोवे ने तुम्हारा अराम सादोरे तुमारा इसी की तो तन्खाब आते है वैसे मेरा हल कश्मीर से तो बहतर है ऐसे वक्त पे भी मजागक कर लेते हो फिक्र मत करो, इस बार मैं ही नहीं, सारा कश्मीर तुम्हारे साथ है मीडिया भी तुम्हारी रिहाई के लिए जोर दे रही है ये देखो, कल से सिगनिचर केमपेंड भी शुरू किया है अजीजा तुम जानती हो यूँ, खुलिया मेरा साथ देने का नतीज़ा क्या होगा आज ही तुम्हें पीकेफ से निकाल देगा वो नापत नहीं आएगी मैं पीकेफ छोड़ चुके हूँ अजीजा मुझे यहां डालने वाला उसी का बाब है राउफ देखो मुझे तुम्हारी फिकर हो रही है तुम्हें यह इफाज़त की जरूरत है कुछ दिनों के लिए तुम दर्द बुरा चले जाओ रजाकर और सल्मान सारा इंतिजाम करतेंगे क्या मैं तुम्हारे लिए कुछ कर सकती हूँ तु आज पर्वेज को जानने के लिए हमें सबसे पहले पर्वेज को गिरिफतार करना पड़ेगा मेरे हिसाब से प्लास पर्वेज ने करवाया था I have a feeling it has something to do with operation 89 are you sure positive sir this is part of a big conspiracy कर दो और भूट अज़ा हुआ कर दो असलाम वालेकुम जनाब आँ वालेकुम असलाम आई जनाब मुझ से कहा होता तो मैं खुदी चला आता इंदुस्तानी पुलीस अफसरों के साथ जानते भी हो कश्मीर में क्या हो रहे तुम्हारे खिलाफ आरेस्ट वारेन निकला हुआ है जब तक महौल सुलज नहीं जाता तुम यहीं रहो इत्मे इनान से रहो हमारे साथ अब हमें कश्मीरियों के तेरे महमान नवाजी तो आती नहीं जितनी हो सकती है उतनी खातिरदारी तो जरूर करेंगे जावेद कब आप खिलाओ खाओ लो ये लो शुक्रिया कोई बात नि रूसियों से जंग लड़ने से हमारे जिहाद को दो मस्बूत दोस मिले हैं एक तो अमरीकी डालर और दूसरा ये एके 47 जनाब जानते हो इसे एके 47 क्यों कहते हैं जनाब मैं तो सिर्फ चला ना जानता हूँ एके यानि आजाद कश्मीर संसंतालिस से अब इसे चाहे पानी में डुबो या बर्फ में डालो कभी धोखानी देती तुम कश्मीरियों के तरह बाबा पर 17 ब्लास्ट हो चुके हैं अठारवा कब होगा ये कोई नहीं जनता उनकी जान को खत्रा है और ये बाबा कभी नहीं मानेगे चाचा हम बाबा के हमलावारों का परदा फास्ट करना चाहते हैं ब्लास्ट की दिन क्या हुआ था हाजी बाबा परवेज हो शब्वीर भाई रजिस से निकले हर जुन्मे की तरह हाजी बाबा ने दरगाह पर गाड़ी दोए ये फाकीर को हरा कपड़ा दिया और पता ने क्यों कहा के शब्वीर भाई की गाड़ी पर मान दो मुझे बसकितना पता है कि हर येंडी वाली गाड़ी को उड़ान पाथ खान आवाम में आतिफ के मकूलित बढ़ती जा रही है तुम जितना उसे जेल में रखोगी मीडिया और आवाम उसे उतना ही एरो बनाएगा लोग मुझ पर भी शक कर सकते हैं उसका जेल से निकलना है बेतर है जेल के बाहर निकल कर वो हमारा कुछ नहीं बिगाड सकता लेकिन जेल के अंदर रहकर वो हमें बहुत नुकसान पहुचा सकता है आप रहूफ से कहते तो बेहतर रहता उसी ने तो अंदर करवाया था परवेज की कातिल का कुछ पता चला इन्फॉर्मर्स लगे हुए हैं पहली ख़बर आपी घुवाईगी आतिफ उस दिन आल पार्टी मीटिंग में क्या हुआ था? उस दिन शबीर और हाजी के बीच में कुछ जगड़ा हो गया था शबीर एलेक्शन लड़ना चाहता था और हाजी ने उस पर इल्जाम लगाया कि वो दिल्ली के हाथों बिट चुका है ब्लास्ट के दिन वो सब कहां जा रहे थे? बस इसी मसले का हल ढूणने के लिए पीर के घर जा रहे थे लेकिन पीर बाबा को सियासत छोड़े अर्सा हो गया वो क्यों दखल अन्दाजी करेंगे? यह कश्मीर है जनाब यहाँ सियासत कभी कोई नहीं छोड़ता कभी-कभी लगता है तुम मुझे सवेरे का अखबार समझते हो अरे कभी तो यही हाल-चाल पुछने आया करो पूरे कश्मीर में आप एक ही हो जिस पर मैं भरuity कर सकता हो जिसे दोस्त कह सकता हो मजाग कर रहा था तुम कश्मीर का दर्प समझते हो भाई हो हमारे बोलो क्या बात है ब्लास्ट के दिन हाजी और शबीर अली आपसे मिलने आये थे किस सिल्सले में पुरियत कापसी मसला था सला करने आ रहे थे मसला इतना गहरा था कि हाजी ने शबीर अली को मा दिया ब्लास तो हाजी नहीं करवाया था ना मुझे यकिन नहीं हो था दोनों एकी पार्टी के थे तो जगड़ा किस बात का एकी पार्टी में होने से सोच एक जैसी नहीं हो जाती आने वाले इलेक्शन को लेकर दोनों के इरादे मुक्तलिफ थे हाजी इलेक्षन बॉयकट करना चाहता था शब्बीर ने इलेक्षन में उतरने का फैसला किया जाहिर है जो इलेक्षन लड़ेगा उसने हिंदुस्तान से समझोधा किया होगा इसका मतलब ये है कि शब्बीर अली दिल्ली के हाथों पिका था ये कश्मीर जो है ना कश्मीर ये बहुत बड़ी कंपनी है जहां लोग रोज करोडो रूपया फेकते हैं ताकि ये जलता रहे शायद शब्बीर बीसी का शिकार हुआ था क्या मालूम और आतिफ मरेगा ये You have to arrest Haji sir Not possible, Vikram try to understand अगर हम hati कोma arrest करते हैं तो फिर से भई होगा जो 89 में हुआ था लाखों के जुलूस और फिर से असाधी का जुनून कश्मीर विल बन अगें विक्रम I don't understand you guys पॉलिटीशेट को कोई अरेस्ट करता ले अरेस्थ होते तो मासूप कश्मीरी I don't work like that sir You have to arrest Haji विक्रम हमें हाधी नहीं राउफ चाहिए करता तो करते हमें तो ग्राइवा कर दो झाहाई पर क्लाइब हुआ है in the रहीम चाचा को दे देना उनकी बेटी की शादी के लिए और कहना कि बच्छा ने दिये हैं एक वफादार सिपाही के लिए लोलाब में खत्रा है जानते हैं खुदा हाफिज आर आर को गुमराह करते रहो उन्हें हम तक नहीं पहुंचना चाहिए वादी में अमन का होना हमारी मिशन के लिए खत्रा है ठीक है भाई जानते सार उख जाओ सार जनाब शायद आपको इस बात का हैसास नहीं कि अगर ये बात जनता को पता लग गई तो सरकार भी किर सकती है सरकार इस उपरेशन से लोगों के बीच जो देहशत पैदा होगी उसका सीधा सीधा फाइदा आपको होगा लोगों के बीच जितना डर पैदा होगा आपके मिनिस्ट्री का बजट उतना ही भड़ेगा और ये बात मुझे आपको बतानी ने चाहिए कि ऐसी डीलिंग में सबसे मीठे आम आपको ही मिलने वाले हैं सबसे बड़ा कट रहेगा आपको तो जितना निचोड सकते हो निचोड लो रहेगा है प्सक्राइब प्सक्राइब करें अपको भाँ बड़ा है व कर दो हम सब्टाइब कर दो जो जो हुआ तुआ हाँ आँ परोग कर दोदेश तयोट और अज़ते दो हमने एलेक्शन बाइकॉट करने का फैसला कर लिया है और कीमत जन्नत की क्या कीमत लगाओगे जितना दोगे कम पड़ेगा आप बेफिकर रहे हैं इस सोदे से आपको कोई नुकसान नहीं होगा आच्छा वो पैसा ट्रस्ट में जमा करा दू और या आतिव को खामका जेल में रखकर हीरो बनाने की जरूरत नहीं है बाहर निकालो से हम ख़चा आपिस नहीं आए पास्पॉट नहीं देगा कोई उस्थ एक बार फिर हिंदुस्तान ने इलेक्शन का बिगुल बजाया है दुनिया को दिखाने के लिए 1947 से हम सब पर सिर्फ एलेक्शनी थोपता रहा है हिंदुस्तान लेकिन एलेक्शन से क्या होगे Human Rights violation तो यहां सालों साल पढ़ता ही जा रहा है हम यह हिंदुस्तानी फाज की बद्जाती और नहीं सहेंगे नहीं सहेंगे जाएलेक्शन नहीं आजादी चाते हैं यह जो लोग यहां एलेक्शन लड़ रहे हैं यह दिली के हाथों बिक चुके हैं क्योंकि यह नहीं चाते कि कश्मीर आजात है लेकिन मैं राजी सायद शा और आप जैसे हर सच्चा कश्मीरी उनके मनसूबों को कामयाब नहीं होने देंगे और आज मैं इस नीली किताब को भाड़ कर एलक्षन के बाइकॉट का ऐलान करता हूँ नहीं चाहिए पासपोर्ट नहीं देंगे वोट नहीं जैना कोई होट नहीं चाहिए पासपोर्ट नहीं चाहिए पासकूर्ट नहीं चाहिए पासपोर्ट नहीं कोउटएं आज मेर उत्येंटि का थी वल्हा-व्य, व descriptions कश्मिरी पंडित्स नहीं मतलब curry पंडित्स इस और वोट कर वाएंगे या वेल, हाँ, लोगों में एक डर सा बैठ गया है, आपके इस election boycott को लेकर, और उन्हें लगता है कि इसकी वज़े से कश्मीर में एक बार, एक बार फिर से आग लग जाएगी, what do you have to say about all this? अच्छा सोचिये, और दुआ मांगे कि हम कश्मीरियों को फिर से वो करने की नौबत ना आये, जो हमने पिछली दफा किया था, कश्मीर के बारे में कुछ अच्छा सोचिये मिस्टर राइना, जी, कश्मीर आजाद होना चाहता है, ये बात तैह है, लेकिन कि हाजी सायद शा पून बहा है बहुत सारा, अल्ला का बंदा आतिफ हमारा, अल्ला का बंदा आतिफ हमारा, हमारे एक्जिट पोल्स के हिसाब से कश्मीरी बदलाव चाहते हैं, लेकिन क्या वो बदलाव, आतिफ हुसेन ही है, ये सिर्फ समय बताएगा, कैमेरमन कुर्शीद के साथ, इनके खावंद, अच्रा साल हो गए, वो मरे नहीं है, शायद, क्या आर्मी उठा के लिगी गई थी, मेज़ शर्मा, वो लिपूझताच के बाद छोड़ देंगे, दो दिन तक कोई खबर नहीं आई, और जब मैं वहाँ गई तो, सब के सब, सब के सब मो कर गए, कहा कि हमने किसी सायद लोन को उठाया ही नहीं था, अल्ला ने कहा है, सबर रखो, बहुत सबर है मुझ में, कर दो, सब कर दो, सब कर दो, सब कर दो, सब करने कि रहाए के बारे में आपसे कुछ बात करनी थी, ऐसी बात फोन पर नहीं किया करते हैं, अच्छा हजरत बला जाओ वह ही कुछ बात करते है खुदा हाफिस बाइवाँ आज क्या बात है हमारी याद कैसे आ गई आतिव जेल में है और मैं पीकेफ छोड़ चुकी हूँ इस वक्त बाबा का सपोर्ट मिलना नामुम्किन है देखिए आप परिशानी में अच्छी नहीं लगते हैं तो बताईए आपके साथ मैं क्या कर सकता हूँ आप खामोश क्यों हाँ कौन हो तुम क्या चाहते हैं शब्वीर अली को मारने का मकसद क्या था आतिव को जेल क्यों करवाई क्या बखबख करें तुम लोग देखिया मैं बिजनेसमेन हूँ जनाप और सिर्फ बिजनेस करता हूँ सही क्या है बिजनेस करता है लेकिन कश्मीर का मुझे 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 बख्ष दो प्लीज बोल यह क्या होने वागए इनका प्लान क्या है बोल इटीनाइन मुझे हुआ था कुछ वैसा ही कहने का प्लान है साफ साफ बता आजादी वो तु दुनिया जानती है तू क्या जानता है वो बता मॉलवी की मौत हाजी और मॉल्वी दोनों कश्मीर की आजादी चाहते थे पर हाजी पाकिस्तानियों की मदद से और मॉल्वी कश्मीरियों की मदद से दोनों के रास्ते अलग थे पर मकसद एक दोनों चाहते थे के कश्मीरी लोग एक साथ हो इकठा हो और ये तब ही हो सकता था जब कोई बड़ा हाथसा हो जैसे कि मॉल्वी की मौत पर अब्बू को तो आनमी ने मारा था अजीजा, तुम हाजी को बाप कित्रे मानती हो पर हकीकत ये है कि हाजी सयद शाह ही तुम्हारे अब्बा का कातल है मार ना हो तो तुम हाजी को मार सकती हो लेकिन अगर तुमने उसे मारा तो कश्मीर में उसका नाम शहीदों में गेना जाएगा और हर दिवार पर उसकी फोटो तुमरे अब्बू के साथ लगाई जाएगी तुमेंसे ऐसा मारो अजीजा कि हर कश्मीरी के दिल से उसका नाम हमेशा हमेशा के लिए बिचाएगा जमीरों आसमा के मालेक सुझ छोड़ सारे काम तुझ जमी में आखे तुस्त देखके तुमेरी दुने नफरते कर रही है कैसे तुमा जमीरों आसमा के तुमा आफनी सेट तzhभाट! ए्टें वोसे ही चांपकावा ठाथ हरourd हमतर अवसे ही चांपकाव अपकें आहरो व çıkina नच्ते ही चांपकावा! अई नआ कर दिस ! अरू़ नँ台! तर वे! देल खजू है इजडने प्यूद प्यूद से कुछरे में झा हुआ है टुछ झाल मुझा यह नही है जो कि अजा के अजा है है। कर दो अएखएखएएखएखएखएखँ अजएखखएखएखशएखपशचे जएखणदवेस हुचफषखएएएखएघजड़ एडते रिपकेशफएगएखशफजएपाओएखएएभ सबसक्राईएखएएखएएखएएएब आप अ, और मोच्ट अ, अगूम् ये अ, एकुटा क्याला कि अ, इन भी नुटा जब हुआ। हम अपनी मिशिन का बिसमिल्ला करेंगे जम्मू कैम से और उसके लिए तुम मैंसे तीन बच्चे जाएंगे तुम तुम बेटा और तुम हमारी मिशिन की शुरुआत करोगे का अचतर आप को अचतरा है जब तुम है जब एम कर दो कि अचतर्व को जब अचतर्स अचतर्प में दो कि मुझे जाना हो पंडितों के कैम्प में आतिफ अजीजा मैं वो करने जा रहा हूँ जो कश्मीर में सालों से नहीं हुआ हाजी अपने फाइदे के लिए लोगों का इस्तमाल करना उसकी खासियत है हाजी भी मरेगा परवेज और शबीर एडी की तरह शबीर भाई का नाम इन कटरपंतियों के साथ मतलो वो कश्मीर की मोहिम का एक सच्चा सिपाई था गलत तुम खामकाओ से हीरो बना रहे हो पॉलिटिक्स में कोई फरिष्टा नहीं होता सब के सब विकाओ होते शबीर भाई बिकाओ नहीं थे वो कश्मीर में अमन और तरक्की लाने के इरादे से ही इलेक्शन लड़ना चाते थे खेर शोड़ो इनसा बातों तुमने मुझे जूट बोला पीर क्या कह रहे हो तु शबीर अली दिल्ली का प्यादा नहीं था वो एक अच्छा कश्मीरी था और ये तुम चानते थे फिर भी तुमने मुझे गुमराख किया देखो एक्रम जितना मैं जानता था मैंने तुम्हें बता दिया मैंने तुम्हें अपना दोस्स समझा कश्मीर का वफाधर समझा लेकिन तुम भी बिग गए हो बाक्यों की तरह क्या चाहते हो तुम लोग शबीरनी को क्यों मारा तुमने ये ओपरेशिन 89 क्या है मेरा कोई ओपरेशिन 89 से तालूख नहीं है है बिल्कुल है तुम्हारा भी और हाजी कभी शाहिद इसलिए शबीरनी मारा गिया क्या चाहते हो तुम लोग आजादी आजादी हाँ मेरा ओपरेशिन 89 से तालूख है प्लास्ट कर रहे हैं जम्मू जो बीस घंटेव के अंदर रोक पागे तुम जम्मू में प्लास्ट का नेधीर जानते हो जम्मू एक और कश्मीर बन जाएगा वही तो चाहते हैं हम वही तो चाहते हैं हिंदुस्तान के हर कोने में एक कश्मीर पैदा हो थाकि तुम लोग भी हमारा दर्द सह सको और समझ सको पिछले 18 साल से हम पर क्या भीत रही है तुम पागल होगे उपीर बिलकुल पागल होगे हो इसका अंजान तुम जानते हो है उससे बतर तो नहीं होगा पीर ये मत भूलो के जिने तुम मारने जा रहे हो वो भी कश्मीरी है और ये मत भूलो के उनके लिए तुम लोगों ने पाकिस्तान से जंग लड़ी थी 1947 में मैं बलास रोकने जा रहूं पीर हो सके तो तुम भी रोक लो बेबस हो मेरे हाट में कुछ भी नहीं है देखे आते हो भाई इतिहास गवा है कश्मीर में इलेक्शन वही जीता है जिसे दिल्ली पसंद करती है और यास से नहीं 1947 से हो रहा है इस बार आपका इतिहास बदलेगा कश्मीर में इलेक्शन वही जीतेगा जिसे आवाम पसंद करती है ये सियासत है सरकार आप अकेले कितना लणेंगे देखिए आपको एक ऐसे साथी की जरूरत है जो आपकी छोटी सी इरिजिनल प्रॉब्लम को एक नेशनल प्रेटफर्म दिल्वा सके आप अच्छी तरह जानते हैं ये सारी प्रॉब्लम आप हिंदुस्तानियों ने खड़ी की है और सच बात तो ये है कि आप इसे सॉल्व नहीं करना चाते हैं इस पर सियासत करना चाते हैं अगर आप सच में इस मसले का हल ढूनना चाते हैं तो कश्मीर से दूर रहिए ओपरेशन 89 is happening as I am talking to you गर्णर कपूर साइद ये 89 से भी बढ़ा है विक्रम मुझे पूरी डिटेल्स दो उनके पास 4 लाग सिपाई हैं सर जिनकी ट्रेनिंग आज़ाद कश्मीर में हुई है इसके इलावा लाकों फिदाएन हैं सर जो हमला करने के लिए तयार है उनका चीफ बढ़चा उसको हमें पकड़ना होगा सर वो ये चाहते हैं कि हिंदुस्तान के हर शेहर में कश्मीर ऐसी देशब है अब वहों के बेसिस पर हम इतना बड़ा फैसला नहीं ले सकते और वैसे भी इलेक्शन सिर्पर है अगर हमने ये रैली कॉल अप की तो कश्मीरियों को एक मुद्दा और मिल जाएगा सर वो इस मुद्दे को फ्रीडम ऑप स्पीच और हुमन राइट्स का इशू बनाकर यूएन तक ले जाएंगे बद सर आप डून्ट गेट करिड अभे मैं कंसल्ट अथोर्टी से बात कर लूँगा देश हम समाल लेंगे आप बॉर्डर समालिए कनेक्ट मिट्यू चार चिनार चार चिनार बुल जहांगी तुम्हारी जान को खत्रा है मैं जानता हूँ लेकिन मिशिन उससे भी खतरनाक है कश्मीर छोड़ के चले जाए जियोसी कॉर्ड़ अबाउट ऑपरेशन नाव नाट पॉसल्ब जम्मो अंडर थ्रेट और हमें उसे रुपना होगा तुम जियोसी से काओ मुझे अडवाईज नहीं सपोर्ट की ज़रूरत है और तुमारा शक्स ही था हाजी इस फंड़िट भाई आईस है इसमें सारी डिटेल्स है नुमारी दोस्ट को दे देने नौट रिक्वाईड उसने पीकिएफ छोड़ दिया उसका हाजी से कोई लेना देना नहीं सत्रा साल से ये पैसा हाजी मौल्वी के ट्रस्ट में डिपोजिट करता है शाइद ये बात अजीजा नहीं जानती क्या कपूर उस्राइप मेजर कश्मीर इस दे मोस्ट देंजरोस प्लेस इंद वोल्ट यह कुछ भी हो सकता है एक बार फिर पंडिस टागेट है और फिर तुम सोच सकतीो के कश्मीरियों पर क्या बीतिगी पर होने क्या वाला है आतिफ की रैली में ब्लास्ट होने वाला है क्या आतिफ से कहो के रैली रोग दे पर डू ऐस ऐसे फोन लगाओ आतिफ ए रूती सारिया लाइना ब्यस्त नहीं तोडी तेर बाद जदन करो, इस रूट की सभी लाइने प्यस्त है, रिप्या, तोडी तेर बाद दोबारा कोशिश लगे। Today we in Jammu about to experience a historical event being made. Once a militant, now a political ambassador for peace, Atif Hussain is here to address the Hindu camps of the Pandit community. The Pandits who were once driven away 18 years back for their struggle for freedom by the separatists. So why is it that one such leader is trying to bring the Hindu community back? Is it a pure political gimmick or is it a genuine reach out? Allah Tosya Baut khush hai mere Pachнул, Allah Tosya Baut khaush hai mere Pachay, आतिफ ये रैली कैंसल करतू हुआ यहां बहुत बड़ा ब्लास्ट होने वादा है हजारों लोगों की जाने चली जाएंगे जरा मुड़ कर देखे कितने लोग मौजूद है आज की ये तारीक कश्मीर के लिए बहुत सरूरी है और आप चाहते हैं कि मैं इस सब को छोड़ दू ये कारवाब रुखने वाला नहीं है ये स्टेज पॉइंट है और ये इसकी चार एंट्री एक, दो, तीन, चार भाषन शुरू होने के कुछ देर बाद हम गेट नमबर तीन से दाखिल होंगे जहां से जावद भाई सब समाल लेंगे मिशन कम्प्रेट होते ही तुम मीडिया से मिलोगे और तुम कैप्टन से आपरेशन की काम्याभी हमारे इस मिशन के काबिले एक्तिमाल है कोई गड़ बर नहीं होनी चाहिए ये बच्चा का हुक्म है आपि भुजे, आपि भुजे, आपि भुजे, आपि भुजे, आज में मैं आज आप लोगों के बीच कोई सियासी तक्रीर पेश करने नहीं आया बल्कि अपने दिल की मुराद बताने आया हूँ वो मुराद जो हर सचे कश्मीरी के दिल की आवाज है विंडो पे कोई है, आप लोग वापस आजाओ वापस आजाओ जो बीच गया उसे हम भुला नहीं सकते मगर यकीन मानिये, दर्ग हम सब में बराबर का साहा है बस फर्क इतना है कि आपने मिलिटिंट की गोली खाई और हमने मिल्टरी की आप यहां अपने आली शान मकान छोड़कर इन रेफ्यूजी कैम्प में कैद हैं और हम वहां उस खूबसूरत जेल में सब में मिलकर अपने फाइदे के लिए कश्मीर को एक कंपनी बना दिया है और इस कारोबार में नुकसान सिर्फ आम कश्मीरी का होता है जाहे वो हिंदू हो या मुसल्मान हमारे आपसी जगडे बहुत छोड़े थे जिनको बड़ा बनाना उनका फर्द था क्योंकि हमें तोड़ने में उनको फाइदा था लेकिन इस मसले को हल करना और फिर से एक हो जाना हमारा फर्द है और हमारी जिमेदारी भी और अगर हमने ये कदम नहीं उठाया तो 18 सालों से जो कश्मीर में हो रहा है वो कल जम्मू में भी होगा कि अ कि अ क्मई है कि अ कि अ कि अ कि अ कॉपके अ कि अ हम अ कि अ हुआ ंरा के अ तेश का अ कि अ लाइला मुहम्मद रसूल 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 ला परसूब एल्हा, पर इलहा, पर बहुत्तों परिया। कर दो कर दो हाजी सेयद शा, मेरे अब्बू, मौल्वी अब्बास अंसारी का कातिल है पिछली अठ्रा सालों से वो कश्मीरियत का सौधा कर दे आ रहे है तुम्हें बता भी है तुम क्या बोल रही अजीजा सबूत है मेरे पास उनके पैंक रेकॉर्ड्स जहां पे सालों से अब जो रुप्यों का ट्रांस्फर होता आ रहा है ISI और नाचानि कितनी इंटरनाशनल एजन्सीज इन्हें फंड करती है ताकि कश्मीर जलता रहे ताकि ये मासूम कश्मीरियों को गुमरा करते रहे कभी इसलाम के नाम पे कभी जिहाद के नाम पे कभी कश्मीरियत तो कभी जंगियाजादी के नाम पे हमारे जजबातों के साथ खेलना हाजी सयच्छा का पेशा है और पासपोर्ट फारने का बहुत छोक है नाईने तीन-तीन मुलकों का पासपोर्ट रखते हैं हिंदुस्तान, पाकिस्तान और अफगानस्तान हाजी सयच्छा ने हम कश्मीरियों के साथ वही किया जो सदियों से हिंदुस्तान और पाकिस्तान की सरकार करती आई है वो हर उस मा का गुनेगार है जिसने अपना बेटा खोया है वो हर उस बेटे का गुनेगार है जिसने अपने वालिद को खोया है और वो हर उस औरत का गुनेगार है जिसके खाविन आज तक लापता है ये मेरी जात्ती लड़ाई नहीं है बलकि कश्मीर के वजूद का मसला बन गया है हाजी सेयद शाने कश्मीर की आवाम को धोका दिया है आपको धोका दिया है और सजा देना सिर्फ आपका हक है प्काइप के लीडर हाज्ष सेयद शाह को आज शुरी नगर में किरमतार कर दिया है अज प्यात आतंगवादी बच्चा आज शुरक्षा बलो के साथ में बटीया है तक वरारा में सुरक्षा बलो और आतंगवादियों में फाइरिंग जारी है अब तक दो आतंगवादी बारे जाचेगे है जम्मू कश्मीर में आज हारी शुरक्षा के बीज मंदान संपन भूआ हाजी सेयद शाह है बिलीज़ आन हेल्थ ग्राउन इसलाम के नाम पर पंडितों के नाम पर कश्मीरियत के नाम पर आजादी के नाम पर सभी शामिल है एक पल मिला कभी खुछ लुमा एक पल मिला कभी हमज़ा एक पल रही कभी खैरियत एक पल हुआ कभी हादसा मौसम कुछ पहचाने ऐसे मिले यहाँ दिल को जो होदे गए खामोशिया मौसम कुछ पहचाने ऐसे मिले खामोशिया यहाँ ते बहलती है यूही होदी सुपा पहमज़ा पहमज़ा यहाँ पहमज़ कर दे खामोशिया एक पल मिला कभी खुश नमा एक पल मिला कभी रुमज़ा एक पल नहीं कभी खैरियत एक पल हुआ कभी हादसा उम्रे कटती रहती है धूप कभी बारिश में गम की रुत भी आती है खुशियों की फारिश में अकसर लमहे कटते है चाहत या रंजश में पर दम कभी आखिरती है बातों की बंदिश में एक पल कभी सुकून है एक पल कभी है बेतली एक पल कभी जुनून है एक पल कभी है बेबसी यही असल से होता रहा है यूही जिया हर एक रूसा रहमत से बंदे खिला रहमत से अंपर तु कर दे खुञा झाल रहमत तु कर दो ज़के पल अवड़ कर रहमत दो पल कर में पल क्यामता रहमता रहमत रहमता झाल झाल